जी हाँ नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का R.S News के एक और नई वीडियो में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आखिरकार जो ipl 2022 का आज Mega Auction समाप्त हुआ, उसके बाद आखिरकार हर एक टीम की क्या Squad अब बन चुकी है फाइनल, उसी की पूरी लिस्ट के बारे में पूरी विस्तार जानकारी आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं और साथ में वो लिस्ट भी आपको दिखाएंगे। तो आप सभी यहाँ पर सभी ipl 2022 की टीमों के Squad को जानने के लिए बिल्कुल बने रहिएगा अंत तक इस वीडियो में। और वहीं दोस्तों, यहाँ पर हम आपको क्रिकेट जगत से जुड़ी जो काफी कुछ बड़ी-बड़ी खबरें निकल कर आ रही है उनके बारे में भी बताने वाले हैं। जैसे कि जो दूसरी बड़ी खबर के बारे में हम बात करेंगे वो ये होगी कि दिल्ली कैपिटल्स और मुंबई इंडियंस की टीम को बीच ऑक्शन में हुआ बड़ा नुकसान, अचानक से बीसीसीआई के इस फैसले से टीम को लग गया झटका। तो दोस्तों, आखिरकार क्या ये बड़ा झटका लगा, इसके बारे में भी जानेंगे और भी जो ipl auction की खबरें निकल कर आ रही है उनके बारे में भी बताएंगे। तो आप सभी इन खबरों को जानने के लिए बिल्कुल बने रहिएगा अंत तक इस वीडियो में। और वहीं दोस्तों, अगर आप भी ipl 2022 के लिए उत्साहित हो तो आप अभी इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। और दोस्तों, आप भी हमें नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपकी फेवरेट टीम कौन सी है, अपनी कीमती राय जरूर बताना और साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल की घंटी को भी जरूर दबाइएगा। तो चलिए अब आपका ज्यादा समय ना लेते हुए बात करते हैं इस पूरी खबर के बारे में। दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है कि ipl 2022 का Mega Auction आज समाप्त हो चुका है, जहां पर ऑक्शन समाप्त होने के बाद हर एक टीम का Squad भी फाइनल हो चुका है। तो वहीं दोस्तों, हम आपको बता दें कि इस दौरान कुछ टीमें ऐसी हैं जिनको हराना इस बार बाकी टीमों के लिए काफी ज्यादा मुश्किल और चुनौती भरा होने वाला है। तो वहीं कुछ टीमें इस बार ऐसी बनी है जिनको कोई भी टीम हरा सकती है। हालांकि दोस्तों, आइए अब हम आपको बताते हैं कि आखिरकार ipl 2022 का ऑक्शन होने के बाद क्या फाइनल Squad बनता हुआ हर एक टीम का दिखाई दे रहा है और कौन सी टीम सबसे ज्यादा मजबूत है और किस टीम ने सबसे ज्यादा खिलाड़ियों पर दाव लगाकर अपनी टीम को मजबूत और बेहतर बनाने की कोशिश की है। तो आइए चलिए अब हम आपको बताते हैं कि आखिरकार कौन-कौन से वो खिलाड़ी हैं जो कि टीमों में आज शामिल होते हुए हम सभी को नजर आए हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं पंजाब किंग्स की टीम के साथ। दोस्तों, पंजाब किंग्स की टीम का पूरा Squad आप सभी की स्क्रीन के सामने है। जैसा कि आप सभी यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि पंजाब किंग्स की टीम में नाम निकल कर आता है मयंक अग्रवाल का, कगिसो रबाडा इन्होंने 9.25 करोड़ में खरीदे, तो वहीं शिखर धवन का नाम भी टीम में शामिल है। जॉनी बेस्टो पंजाब किंग्स का हिस्सा है, राहुल चाहर, प्रभ सिमरन सिंह, ईशान पोरेल, संदीप शर्मा, ऋषि धवन, राज बावा, Liam Livingstone, Prerak Mankad, Vaibhav Arora, Arshdeep Singh, Odean Smith, Jitesh Sharma, Harpreet Brar, Shahrukh Khan, Baltej Singh, Writtick Chatterjee और अंश पटेल। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पर ये है पंजाब किंग्स की पूरी टीम। तो वहीं अगर हम बात करें आगे बढ़ते हुए अगली टीम के Squad के बारे में, तो दोस्तों जो अगली टीम निकल कर आती है वो है सनराइजर्स हैदराबाद की टीम, जहां पर सनराइजर्स हैदराबाद की जो Squad बनता हुआ नजर आया वो ये है, जहां पर टीम में शामिल है Kane Williamson, Abdul Samad, Umran Malik, Washington Sundar, Nicholas Pooran, T Natarajan, Bhuvneshwar Kumar, Priyam Garg, Rahul Tripathi, Abhishek Sharma, Kartik Tyagi, Shreyas Gopal, Jagdish Suchith, Aiden Markram, Marco Jansen, Romario Shepherd, Sean Abbott, Ravi Kumar Samarth, Saurabh Dubey और शशांक सिंह। तो वही बात करें आगे बढ़ते हुए अगली टीम के बारे में, जो अगली टीम का Squad निकल कर आता है वो है लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम। जी हाँ दोस्तों, लखनऊ सुपर जायंट्स की जो टीम है वो इस प्रकार से, जहां पर टीम में शामिल है Ravi Bishnoi, Marcus Stoinis, Quinton de Kock, KL Rahul, Manish Pandey, Jason Holder, Deepak Hooda, Krunal Pandya, Mark Wood, Avesh Khan, Ankit Rajpoot, Krishnappa Gowtham, Dushmantha Chameera, Shahbaz Nadeem, Manan Vohra, Mohsin Khan, Ayush Badoni, Kyle Mayers और करण शर्मा। तो वहीं बात करें आगे बढ़ते हुए अगली टीम के बारे में, जो अगली टीम निकल कर आती है इस ऑक्शन की वो है गुजरात टाइटंस की टीम, जहां पर गुजरात टाइटंस की टीम में जो खिलाड़ी शामिल है उसमें नाम निकल कर आता है Rashid Khan, Hardik Pandya, Shubman Gill, Mohammed Shami, Jason Roy, Lockie Ferguson, Abhinav Manohar, Rahul Tewatia, Noor Ahmad, R Sai Kishore, Dominic Drakes, Jayant Yadav, Vijay Shankar, Yash Dayal, Darshan Nalkande, Alzarri Joseph और प्रदीप सांगवान। तो वहीं बात करें आगे बढ़ते हुए अगली टीम के बारे में, जो अगली टीम निकल कर आती है वो है राजस्थान रॉयल्स की टीम, जहां पर राजस्थान रॉयल्स की टीम में जो खिलाड़ी शामिल हुए उसमें है Sanju Samson, Jos Buttler, Yashasvi Jaiswal, Ravichandran Ashwin, Trent Boult, Shimron Hetmyer, Devdutt Padikkal, Prasidh Krishna, Yuzvendra Chahal, Riyan Parag, KC Cariappa, Navdeep Saini, Obed McCoy और अनुनय सिंह। तो वहीं बात करें आगे बढ़ते हुए अगली टीम के बारे में, जो अगली टीम है वो है कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम, जहां पर कोलकाता की टीम में है शामिल Sunil Narine, Andre Russell, Venkatesh Iyer, Varun Chakravarthy, Shreyas Iyer, Nitish Rana, Sheldon Jackson, Ajinkya Rahane, Rinku Singh, Anukul Roy, Rasikh Salam, Pat Cummins, Shivam Mavi, Chamika Karunaratne, Abhijit Tomar, Pratham Singh, Ashok Sharma और बाबा इंद्रजीत। तो ये बात करें आगे बढ़ते हुए अगली टीम के बारे में, जो अगली टीम है वो है मुंबई इंडियंस की टीम, जहां पर मुंबई इंडियंस की टीम में Jasprit Bumrah, Surya Kumar Yadav, Kieron Pollard, Rohit Sharma, Dewald Brevis, Basil Thampi, Murugan Ashwin, Ishan Kishan, Jaydev Unadkat, Mayank Markande, Sanjay Yadav, Tilak Varma, Daniel Sams, Tymal Mills, Jofra Archer, Riley Meredith, Tim David और मोहम्मद अरशद खान। तो ये बात करें आगे बढ़ते अगली टीम के बारे में, जो अगली टीम है वो है दिल्ली कैपिटल्स, जहां पर दिल्ली कैपिटल्स में Prithvi Shaw, Axar, Anrich Nortje, Rishabh Pant, David Warner, Mitchell Marsh, Shardul Thakur, Mustafizur Rahman, Kuldeep Yadav, Ashwin Hebbar, Srikar Bharat, Mandeep Singh, Khaleel Ahmed, Chetan Sakariya, Lalit Yadav, Ripal Patel, Rovman Powell, Yash Dhull, Praveen Dubey, Kamlesh Nagarkoti और सरफराज खान। तो ये बात करें आगे बढ़ते अगली टीम के बारे में, जो अगली टीम है वो है आरसीबी की टीम, जहां पर आरसीबी में है Glenn Maxwell, Mohammed Siraj, Virat Kohli, Faf du Plessis, Dinesh Karthik, Wanindu Hasaranga, Josh Hazlewood, Shahbaz Ahmed, Anuj Rawat, Mahipal Lomror, Sherfane Rutherford, Jason Behrendorff, Akash Deep, Harshal Patel, Finn Allen, Suyash Prabhudessai, Chamavi Milind और अनीश्वर गौतम। तो वही बात करें आगे बढ़ते अगली टीम के बारे में, जो अगली टीम है वो है चेन्नई सुपर किंग की टीम, जहां पर चेन्नई सुपर किंग में है Mahendra Singh Dhoni, Ruturaj Gaikwad, Moeen Ali, RavindraJadeja, Robin Uthappa, Dwayne Bravo, Ambati Rayudu, K M Asif, Tushar Deshpande, Deepak Chahar, Shivam Dube, Simarjeet Singh, Devon Conway, Dwaine Pretorius, Rajvardhan Hangargekar, Mitchell Santner, Adam Milne, शुभ्रांशु सेनापति, मुकेश चौधरी और प्रशांत सोलंकी। तो ऐसे में दोस्तों यही थी पूरी टीम है। बाकी आपको कौन सी टीम सबसे ज्यादा मजबूत लगी, आप अपनी कीमती राय और विचार हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा।
तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम बात करते हैं अगली खबर के बारे में। जो अगली बड़ी खबर निकल कर आ रही है वो ये है।
दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है कि ipl 2022 की Mega Auction नीलामी पूरी हो चुकी है, जहां पर ipl 2022 के लिए अब टीमें भी घोषित हो चुकी हैं। तो वहीं दोस्तों हम आपको बता दें कि ipl 2022 के लिहाज से अगर देखा जाए तो इस बार टीमें काफ़ी नई नवेली बनी है और उन खिलाड़ियों को टीमों ने बिल्कुल भी सेलेक्ट नहीं किया है जिन्होंने पिछले कुछ सालों में अच्छा प्रदर्शन ना तो ipl में किया और ना ही इंटरनेशनल मुकाबलों में। हालांकि दोस्तों यहाँ पर हर एक टीम ने कुछ नए और युवा भारतीय खिलाड़ियों पर भी भरोसा जताया है। तो वहीं दोस्तों हम आपको बता दें कि ipl 2022 का Mega Auction बेहद ही रोमांचक रहा, जहां पर बड़े-बड़े खिलाड़ी इस दौरान नीलाम होते हुए नजर आए। और वहीं हम आपको बता दें कि कुछ खिलाड़ी ज्यादा महंगे बिके में हम जानेंगे वो है लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम। जी हाँ दोस्तों, लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम ने केएल राहुल को 15 करोड़ रुपए में पिक किया था और ऐसे में केएल राहुल ही आप सभी को लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम की तरफ से कप्तानी करते हुए दिखाई देने वाले हैं। तो वहीं हम आपको बता दें कि पहले उम्मीदें ये जताई जा रही थी कि केएल राहुल लखनऊ सुपर किंग में शामिल नहीं होंगे, लेकिन फिर उनको शामिल कर कर अब कप्तान लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम ने बनाया है। तो वहीं दोस्तों बात करें आगे बढ़ते हुए अगली टीम के बारे में, जो अगली टीम है वो है गुजरात टाइटंस की टीम। जी हाँ दोस्तों, गुजरात टाइटंस की टीम ने HardikPandya को इस साल 15 करोड़ रुपए में खरीदा। नाइट राइडर्स की टीम की तरफ से आप सभी को इस बार कप्तानी करते हुए श्रेयस अय्यर ही नजर आने वाले हैं, जहां पर श्रेयस अय्यर को इस साल kkr की टीम ने 12 करोड़ से ऊपर की धनराशि में खरीदा है।
हमें उम्मीद है कि आपको दिखाई गई जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना, जिससे कि जो आगे की अपडेट होंगी वो आप सभी को सबसे पहले चैनल पर देखने के लिए मिलती रहे। तो मिलेंगे अगली एक और ऐसी जानकारी में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।